मैं हूँ सुरती जिंदल, जान है तो जोहान है आपकी जिंदगी में खुशें ही खुशें हो और आपको कभी भी किसी भी बात का तनावना हो इसके लिए जुरूरी है कि आप स्वस रहे आपका शरीर चलता फिरता रहे और आप सेहत मन बने रहे इसी उमीद के साथ आपके फेवरिट चानल पर हम रोज लेकर आते हैं आपका फेवरिट हेल्चोल संजीवनी ताकि इस बस रहे हैं और हमारे साथ वर्ल्ड फेमर्स आयर्वेद अचारे मौजूद है डॉक्टर प्रताप चोहां डॉक्टर साब बहुत बहुत स्वागत है आप तेंक्यू बर्लच आज संजीवनी में हम किसी बिमारी पर नहीं बलकि आयर्वेद की एक ऐसी चिकित सा पद्धती पर चर्चा करेंगे जिसके बारे में आप डॉक्टर चोहां से दर्जनों बार सुन चुगे है जिहां आयर्वेद की ये चिकित सा पद्धती कई रोगों के लिए किसी संजीवनी से कम नहीं है माना जाता है कि जो भी इस पद्धती से अपना नियमे तेलाज कराता है उसके पास बिमारिया फटकती तक तहीं है और काई बिमारिया इस पद्धती की वज़े से दूर भी हो जाती है जिहां हम बात करें हैं आयर्वेद की मश्रूर चिकित सा पद्धती पंचकर्म की तो आज की संजीवनी आप के लिए बेहर खास है आज की संजीवनी आप बेहर ध्यान से देखिए था कि आप पंचकर्म की खासियत को जान सकें और उसका पूरा अलाब उठा सकें आए उससे पहले देखते हैं क्या होता है पंचकर्म जोड़ों का दर्द कमर्द गर्दन दर्द माइग्रेंड अनित्रा डिप्रेशन दर्दन बीमारिया एक इलाज पंचकर्म जो पाकी अलग तरह के इलाज से नहीं ठीक हो सकती तो आप सिलह देखे पंचकर्म कराईए पहले तो आप यह बताईए पंचकर्म होता क्या है और आयुर्वेद में इसको इतनी अहमियत क्यों ली गई है? क्योंकि यह क्या करता है? यह जो चिकित से हमारा प्लाइन है, जो ट्रीटमेंट प्लाइन है, कि जो बॉड़ी के अंदर जो दोश है, जो रोग को पैदा करते हैं, उनको शरीर से बाहर निकाल दिये जाता है तो एक तरह से आप समझ लिए जैसे modern medicine में operation करके किसी चीज को बा कराते हैं, motions के दौरा, lose motions होते हैं, उसके बाद anima देते हैं, कही प्रकार के anima, इस डिफरेंट फरम नेचरोपेथी, नेचरोपेथी से बिल्कुल डिफरेंट है, इससे नेचरोपेथी के साथ इसको बिल्कुल compare मत करिए, बहुत सारे लोग confused रहते हैं, कि जी हम वहां गए जड़ी बूटियों के जो डिकॉक्शन्स होते हैं, उनके काड़े उसमें फिर तेल डालते हैं, उसमें और और औशदिया डालते हैं, उससे anima दिया जाता है, या फिर तेल होते हैं, मेडिकेटिड ओयल होते हैं, कही प्रकार के, एक नहीं मेरे खल पचासों प्रकार के इंको आपकी रोख की अवस्ता की अनुसार उन से अनिमा दिया जाता है और continuousली जो है उए एक ही परकार का नहीं होता है उसमें चेंज करते हैं एक दिन तेल से देंगे, एक दिन काड़े से देंगे, फिर अगले दिन तेल से देंगे तो उसका purpose होता है कि बोडी के अंदर जो वात का जो प्रकौप है उसको हम शांत करें और इस से पहल एक जो चौथा कर्म होता है हमारा नस्य कर्म होता है उसमें नाक के मादिर से हमें उसदियां डाली जाती है और पांचवा कर्म होता है रक्तमोक्षन यानि के गंदा खून सरीर में अगर जम गया है कहीं पर या उसकी कारण से कोई बिमारी हो रही है या कभी कभी हमें दोशों को किसी पर्टिकुलर जगे से ब्लट के द्वारा उसको बाहर निकालना है तो उसमें वहां से उस खून को निकाला जाता है कैई प्रोसीजर उसके होते हैं आजकल इतना पॉपॉलर नहीं है ये वाला प्रोसीजर कुछ चीज़ें इसमें करते हैं जैसे लीच का प्रियोग करते है जोंक जो होती है जलो का उसको जाते है जोंक आपने देखी होगी प्राचीन समय में और कई तरीके होते थे आपने यह भी देखोगा पहले गाउं में आते थे लोग वो सींगी लगाते थे शींगी यानिके एक बिल्कुल कौन शेप का कुछ यंतर होता है उसमें थोड़ा कट लगाके पूरा गंदा खून अंदर से बाहर निकाल देते थे जोड़ों में से या किसी और जगे से तो यह तो ही पांच करिया हैं पंच करम जिसको हम कहते हैं और इससे पूर्व जो पूर्व करम होते हैं स्नेहन और स्वेधन स्पेशल टाइप की को स्वेधन होता है तो यह तरीका किस लिए करते हैं ये सब पूरॵ करम करते हैं कि दोश आपके को च्ट के अंदर पेट के अंदर आजाए जहां से उनको बाहर निकाला जाए यह तो विमेटिंग के दवारा या तो अरगे शल के दवारा या फिर भी बस्ती के इसी परकार से जो सिर में रोग होते हैं, नाक में, साइनसाइटेस, कान में, इनके लिए नस्य दिया जाता है, क्योंकि ये नाक हमारा यहां का दरवाजा है, सिर का, यहां से उन दोशों को बाहर निकाला जाता है, बहुत ही बढ़िया एक प्राचीन हमारा ये चिकितसा पद निक दाशिक जुड़ गए है नॉड़ा से अमिद जी सुआगे ते आपका अपती समस्य बताईए जी मेरी परेशानी है पिछले दो मेने से बहुँ जादा सार्दी जुखाम और सांस लेने में परेशानी हो रही है मैं एक्सरे के लिए गया था डॉक साब जी तो उन लोगो ने बता है कि नुमोनिया जैसे शिकायत है पैचिस बन गए है अच्छा अब भी खांसी होती है और सपेद कलर का कफ भी आता है उसमें देखो सबसे पहले तो जो जो भी डॉक्टर्स ने आपको बताया है चेक अप किया है पैचिस बन गए है या जो भी है टुबर क्लॉसि बड़ी जल्दी हो जाती ही लोगों को बहुत जादा लोगों को टीबी है और आजकल गवर्मेंट ने भी काफी अभियान चलाया है कि सबसे पहले इसको रूल आउट करना बहुत जरूरी अगर टीबी आपको है तो टीबी का कोर्स लेना चाहिए ऐसा हम भी आपको एड़ उसके लिए अच्छी चीजें कोई घबराने वाली बात नहीं बहुत अच्छे उपचार भी है और शदीयां भी है और कुछ चीजें आप अभी घर पर भी बना सकते हैं चोटा सा एक अगर कारा भी बना लगे दिन में दो बार आप तुलसी के पत्ते ताजा अधरक और धन यह एक कप पानी में डाल करके अच्छी तरह से जब उबल जाए खूब तीन-चार मिनिट उबल जाए उसको छान लेजिए और इसमें थोड़ा शेहद मिला करके आप दिन में दो बार पी लिजिए इसके अलावा आप सोंट का चूरन थोड़ा ले लिजिए आदा चम्मश सुबए आदा चम्मश शाम को इसको भी शेहद मिला के आप चाट लेंगे तो उससे आपको काफी रहत मिलेगी सांस में भी और खांसी में भी और च्छाती पर जो है फलका सा गुन-गुना तेल आप सर्सों का तेल गरम करके उससे मसाज करें और च्छाती को थोड़ा सिका आई भी करें तो उससे भी आपको रिलीफ मिले तो आप शुरू कर सकते हैं आज से बिल्कुल लेकिन आयरुविदिक आशधिया आपको चाहिए दवाईया अगर आपको चाहिए तो इसके लिए फिर आयरुविदिक डॉक्टर से जैसे हम बार बार कहते हैं आपको हमेशा आपको पंच करम करा दे की बिल्कुल करा सकते हैं गारे जब आपको ठीक ठाक चल रहे तक आप सर्विसिंग लिए ले जाते उसको तब भी ले जाते ही खराब हो जाती तो लही जाने पड़ती है गराज में चैसे अट threat की गारे लेजा इन टेश आज बॉत उसकी सर्विसिंग कराने के लिए जो स्वस्त शरीर है उसको भी साल में एक बार आप जाएं पंच करम के लिए हमारे हैं पर आजए रहने की फेसिलिटीज हैं अची वहां आपको थोड़ा पंच करम कराईए एक वीक, दस दिन, पंदरा दिन, पूरी क्लिनिंग करिए दूसर बिमारी अगर होगी खराबी कुछ है तब तो पंच करम करा ही सकते हैं और उसमें मुख्य रूप से जो क्रॉनिक बिमारी मैंने का जो जटिल रोग हैं बहुत कठिन हैं जिनकों के बिल्कुल दवाईयों से भी आपको असर नहीं आ रहा हैं जोडों के दर्द हैं, कमर दर् हैं मांसिक रोग हैं, मेंटल डिप्रेशन, एंग्जाइटी या बहुत ज़्यादा जो हैं आपको गंभीर स्किन के डिजीजिजिस आपको बिल्कुल इचिंग होती है, बर्निंग होती है, एकजीमा हो गया है, सुराइसिज हो गया है, सफाईयाँ चाहिए, आपको पूरा खूण के साफ करना है आपको बलड साफ करना है पूरा अंदर से यहां कलीनिंग की बात हम करते हैं तो अपको पंजकरम कराना चाहिए और जहां तक और डिशीजिस की बात है कोई भी रोग रोगी है जो जब डॉक्टर से उस परामश होता है तो डॉक्टर की समझ में भी आता है कि इसमें पंच करम ज़रूरी है नहीं ज़रूरी है कुछ चीज़े हैं ऐसी पेट के रोग हैं चोटे मोटे आपको हलका फुलका कुछ प्रोब्लम है कोल्ड वगरा है जो काम है तो उसमें औशणियां भी हम देते हैं अब सभी लोग पंच करम नहीं करा सकते तो ऐसा नहीं के चिकित सा केवल पंच करम से होगी ऐसा नहीं लगनाव से अबदुल जुड़ गई है श्वागत है आपका पना सवाल करें जी नवस्तर डॉक्साओ जी बोली नवस्तर मेरी ओमरवी 25 वर्द है जी और पिछले कई समय से नाइट ब्लाइंड नस की बात करते हैं नुट्रिशन की बात करते हैं आपकी आखों को जो है तोड़ा सा जो है आईरविदिक दवाईयां इसमें दी जाती है खास तोर पर विटामिन A का सेवन आप करें मुख्यरूप से तो बहुत फाइदा होगा और आपसे निवेदन में करूँगा कि थोड़ा गाजर और पालक इसका जूस बना करके आप पीए या इनका जो है सूप बना करके आप पीए उससे आपको डेफिनिटली फरक पड़ करके कुछ दिन आरवेदिक और जरूर खाएं दो तिन में तो उससे आपको कुछ नब कुछ रिजिवनेशन बॉड़ी में मिलेगा आखों की जो शक्ति रोशनी और जो आखों की मास्पेशिया हैं उनमें आपको काफी एक विशेष परकार की जो मैं कहूं कि शक्ति उसमे मिलेगी आखों करना होता है पंच करम जिस टाइम आप करा रहे हैं तो उस टाइम हम आपको एक स्पेशल डाइट देते हैं बहुत जरूरी उसको फॉलो करना पड़ता है और सबसे जरूरी है कि जब पंच करम आपका कंप्लीट हो जाए चो भी हमने क्रिया करनी है उसके ब आपको विरेचन हुआ तो विरेचन के एकदम आप जो है भोजन नहीं खा सकते हैं पहले आपको पतला सा मांड पिलाते हैं चावल का मांड पिलाते हैं या पतली सी दाल का पानी पिलाते हैं या फिर उसके बाद पतली सी खिचडी आपको देते हैं ऐसे दो-तिन दिन तक आ तो काफी जो है वो क्लीन हो जाता है, साफ हो जाता है, तो जैसे कई बर आपका नया इंजन बांते हैं, कई बर मेकैनिक तो कहते हैं, अभी कुछ दिन तक इस पर डबल सवारी मत बठाई है, सिंगल, ज्यादा लोड नी डालना, तो ऐसी जब हमारी सफाई हो जाती हैं अंदर वो आपको फॉलो करने करें चलिए अब इसे के साथ बात कर लेते हैं आज की संजीमी की, जिसको डॉक्टर चोहान हमें बताएंगे पंच कर्म को लेकर क्या है आज की संजीमी, डॉक्टर साब तो क्या है आज की संजीमी? आज की संजीमी की बात कर रहे हैं तो मैं आपको बताता हूं कि अगर आपको कमर दर्ण हो जिसको के डिस्क स्लिप भी लोग कह देते हैं या के बरी कहते हैं भी आपके नस दभी होई है तो उसके लिए आईरवेद में पंच कर्म या पूरुप कर्म का जो हम एक हिस्सा है इसको कटी बस्ती बोलते हैं आपके कमर के ऊपर एक रिंग बनाई जाती है उसमें गरम गरम मेडिकेटिड ओयल उसमें भरते हैं फिर उसको पोटली से भी मसाज होती है स्टीम होती है बहुत अच्छी प्रसीजर से तो आप उससे कराइए जहां तक मानसिक रोगों की बात करें जिसको के डिप्रेशन है एंग्जाइटी है इंसॉम्निया है ऐसे ऐसे पेशेंट मैंने देखे हैं जो के बिलकुल उम्मीद छोड़ चुके हैं और वो उनको जिन्दगी अच्छी नहीं लगती है सुसाइडल थोट आजाते हैं नेगिटिव थिंकिंग होती है यह ब कोटन उसके सिर पे रखा जाता है वो बहुत अच्छा है जहां तक हम बात करें यह साइनोसाइटिस है छींके आती है ऐलर्जी होती है गला खराब रहता है यह उससे भी उपर जाएं यहां सिर में दर्द होता है माइगरेन होता है उसके लिए नस्य ट्रीटमेंट बहुत काम करते हैं बहुत बढ़िया काम करता है पांच साथ दिन एक हफता भी आप नस्य कराएंगे तो आपको बहुत अमेजिंग रिजल्ट बनेगी आँखों की बात करिए आप आँखों के जितने भी रोग हैं चाहे वो गंभीर रोग हैं जो के इनक्योरेबल भी कह दिये जा परकार से त्वचह के रोगों में जहांके स्किन के पुराने रोग में सुराइशे रेखिमा हैं कितने खतरनाक रोग हैं उसमें विरेचन हमारे तो अहां नहीं कराई जाते हैं जो अटा हैं जो दुड़ेखार समंदित रोग हैं उनमें वंश reflects जाता है तो बहुत अच्छी अच्छी चिकत्सा हैं आज मैंने पंच करम के बारे में थोड़ा बताया हालनकि पंच करम आप घर पर तो नहीं कर सकते हो लेकिन थोड़ी जानकारी आपको जरूर मिली कि कौन-कौन से रोग में आयरवेज में किस-किस प्रकार से चिकत्सा करम के माद्धन से हम करते हैं